सवाल नमबर एक मुख्य मंत्री की न्यूपति किसके द्वारा की जाती है उप्षन ए राज्ये पाल, बी राश्टरपती, दी ग्रह मंत्री तो इसका सही जवाब है कि उप्षन ए राज्ये पाल सवाल नमबर दो ऐसी कौन सी पक्षी है जो दूद से पानी को अलग कर सकती है ओप्षण ए कोयल, बी सुतुरमूर्ग, सी बुलबुल, डी हंस तो इसका सही जवाब है ओप्षण डी हंस सवाल नमबर तीन प्रित्वी की बहन किस ग्रह को कहा जाता है ओप्षण ए मंगल ग्रह को, बी सुक्र ग्रह को, सी सनी ग्रह को, डी ब्रस्पत ग्रह को तो इसका सही जवाब है ओप्षण भी सुक्र ग्रह को सवाल नमबर च्यार स्वास्त सेवा में कौन सा देश नमबर वन है option A. भारत, B. कनाडा, C. रूस, D. जापान तो इसका सही जवाब है option B. कनाडा सवाल नमबर पाँच मनुष्य के कान में कितनी हड्डियां होती है option A. चार, B. तीन, C. छे, D. दो तो इसका सही जवाब है option B. तीन सवाल नमबर छे, भारत में 10 रुपै का सिटका बनाने में कितने रुपै का खर चाता है option A. दो रुपै का, D. तीन रुपै का, C. सात रुपै का, D. पाँच रुपै का इसका सही जवाब है option B. तीन रुपै का सवाल नमबर साथ, भारत में ब्लू सिटी के नाम से किस सहर को जाना जाता है option A. मुंबै को, B. पुने को, C. कानपूर को, D. जोधपूर को तो इसका सही जवाब है option D. जोधपूर को सवाल नमबर आठ, भारत के किस राज्य को स्वर्ग कहा जाता है option A. जम्मु कस्मीर को, B. असम को, C. गुजरात को, D. केरल को तो इसका सही जवाब है option A. जम्मु कस्मीर को सवाल नमबर नौ, सभी बिठामिनों का राज्य किस फॉल को कहा जाता है option A. आम के फल को, B. पपीते के फल को, C. लीची के फल को, D. बेलपत्र के फल को तो इसका सही जवाब है option B. पपीते के फल को सवाल नमबर दस, औरत की बच्चा जन्म करने की सही उम्र क्या है option A. 18 वर्स, B. 20 वर्स, C. 22 वर्स, D. 25 वर्स तो इसका सही जवाब है option D. 25 वर्स